तो अब इवनिंग का टाइम था, मिसेस फोर्ड और मिसेस पेज आपस में प्लान बना रही थी कि किस तरह से जॉन फॉलस्टाफ को सबक सिखाया जाए। मिसेस फोर्ड ने अपने नौकरों को बुलाया और उनसे कहा कि आप लोग छिप जाओ, जब मैं पुकारूं तब आना और कपड़े धोने वाली एक बास्केट रेडी रखो। जैसे ही फॉलस्टाफ उसमें बैठेगा, तुम्हें उस बास्केट को ले जाकर थेम्स नदी के पास में एक खाई है, वहाँ फेंक देना है। सारे नौकर जब छिप गए, तब फॉलस्टाफ का एक नौकर वहाँ आया, जिसका नाम था रॉबिन। तो रॉबिन उनसे बोला कि मेरे मालिक घर के पीछे दरवाजे के बाहर खड़े हैं। मिसेस पेज वहाँ से चली गई और तब फॉलस्टाफ घर के अंदर आया। फॉलस्टाफ ने घर के अंदर आते ही मिसेस फोर्ड की तारीफ़ करना शुरू कर दिया कि आप तो बहुत खूबसूरत हैं, अगर आपका पति मर जाए तो मैं आपसे शादी कर लूँगा। अब काफ़ी देर तक बातें हो रही थी कि तभी मिसेस पेज वहाँ पहुँची और उन्होंने दरवाज़ा खटखटाया। मिसेस पेज बाहर से बोली, क्या कोई मर्द अंदर है? तो मिसेस फोर्ड बोली हाँ यहाँ कोई है मेरे साथ। तो मिसेस पेज ने बोला कि आपका पति बहुत सारे सिपाहियों के साथ यहाँ आ रहा है, उसे जल्दी से छुपा दीजिए। तो फॉलस्टाफ को मिसेस फोर्ड ने उसी कपड़े धोने वाली बास्केट में छुपा दिया और वो जो नौकर थे वो बाहर आए और उन्होंने उस बास्केट को उठाकर खाई में थेम्स नदी के, टेम्स नदी के पास में जो खाई थी वहाँ फेंक दिया। मिस्टर फोर्ड यहाँ घर की तलाशी ले रहे थे, लेकिन उन्हें कुछ भी नहीं मिला और फॉलस्टाफ वहाँ जैसे तैसे घर भाग गया। उसके सिर में काफ़ी चोट लगी थी और कपड़े भी फट गए थे। अगले दिन क्विकली उसके घर आई और मिसेस फोर्ड और मिसेस पेज का एक मैसेज लाई, लेकिन फॉलस्टाफ क्विकली से मिलना नहीं चाहता था। उसने क्विकली को बोल दिया कि मिसेस फोर्ड से भी वह दोबारा नहीं मिलना चाहता। लेकिन क्विकली ने कहा कि कल रात के लिए मिसेस फोर्ड काफ़ी सॉरी फील कर रही हैं, वे आपसे दोबारा मिलना चाहती हैं आठ से नौ बजे के बीच में, कि उस समय उसका पति घर पे नहीं होगा, वो शिकार करने गया है। तो फॉलस्टाफ ने काफ़ी देर सोचने के बाद हाँ बोल दिया। अब फॉलस्टाफ मिसेस फोर्ड से दोबारा मिलना चाहते हैं, वो दोबारा मिलने जाएंगे। अब उसके बाद मिस्टर ब्रूक की एंट्री हुई। मिस्टर ब्रूक ने फॉलस्टाफ से बातें करी। मिस्टर ब्रूक ने पूछा कि कल रात आप मिसेस फोर्ड से मिलने गए थे, क्या हुआ? तो मिसेस फोर्ड के बारे में सब कुछ बता दिया यहाँ फॉलस्टाफ ने मिस्टर ब्रूक को कि कल रात मैं उनसे मिलने गया था और वहाँ उनका पति आ गया और मेरी काफ़ी पिटाई होने वाली थी, लेकिन उनके नौकरों ने मुझे उठाकर टेम्स नदी के पास खाई में फेंक दिया।
तो फॉलस्टाफ मिस्टर ब्रुक से कहता है कि यह सब मैंने आपकी खातिर किया। मिस्टर ब्रुक ने उनसे माफ़ी मांगी और मिस्टर ब्रुक ने उनसे यह भी कहा कि आप मेरी खातिर एक बार दोबारा नहीं जाएँगे। तो फॉलस्टाफ ने बोला हाँ मैं जाऊँगा, मैं इतनी जल्दी हिम्मत हारने वाला नहीं हूँ। तो आठ बजे फॉलस्टाफ मिसेस फोर्ड के घर जाने वाले हैं। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। यहाँ से आगे मैं आपको अगले पार्ट में बताऊँगा। धन्यवाद।